हेलो मेरे दोस्तों, तो कैसे हो आप सब लोग। Welcome back to your channel Techy D में। दोस्तों आज मैं आपके लिए बहुत ही कमाल की वीडियो लेके आऊँ। इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक ट्रिक के बारे में बताऊंगा और ये ट्रिक iphone यूजर्स के लिए होने वाली है। बेसिकली iphone यूजर्स जब भी अपना iphone चार्जिंग पे लगाते हैं तो उन्हें charging sound कुछ इस टाइप का सुनाई देता है। लेकिन दोस्तों आज जो मैं आपके लिए ट्रिक लेके आया हूँ उस ट्रिक को अप्लाई करने के बाद आपको charging sound कुछ इस टाइप का सुनाई देगा।
Thanks for charging me.
तो दोस्तों इस टाइप के charging sound को अनेबल करने के लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना है। मैं आपको आगे इस वीडियो के अंदर बताऊंगा कि आप इस टाइप का charging sound को कैसे अनेबल कर सकते हो। तो वीडियो को बिना स्किप करे एंड तक पूरा देखना दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम हमारी वीडियो को।
तो दोस्तों देख सकते हो हम आ चुके हैं हमारे फ़ोन पे। अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको charging sound लगाने के लिए आपको क्या करना है। तो दोस्तों charging sound लगाने के लिए आपको क्या करना है, आपको अपने iphone के अंदर जो शॉर्टकट एप्लीकेशन आती है उसके अंदर जाना है। तो यहाँ पर देख सकते हो शॉर्टकट एप्लीकेशन मेरे iphone के अंदर ऑलरेडी है, ये सभी iphone के अंदर होती है। अगर आपने डिलीट कर दिए तो आप ऐप स्टोर से शॉर्टकट एप्लीकेशन को वापस डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद आपको क्या करना है, आपको शॉर्टकट एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर ऑटोमेशन का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको सिंपली ऑटोमेशन पे जाना है और क्रिएट पर्सनल ऑटोमेशन पे क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पे क्रिएट पर्सनल ऑटोमेशन पे क्लिक कर देता हूँ। क्रिएट पर्सनल ऑटोमेशन में आने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर चार्जर का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, आपको सिंपली इस चार्जर के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देख रहे होंगे, is connected और is disconnected. तो आपको is connected पे ही रहने देना है और यहाँ से आपको नेक्स्ट कर देना है। अब नेक्स्ट आने के बाद यहाँ पर आपको ऐड एक्शन बटन पे क्लिक करना है। ऐड एक्शन बटन पे क्लिक करके और यहाँ पर आपको सर्च करना है स्पीक टेक्स्ट। यहाँ पे स्पीक टेक्स्ट आ जाएगा, आपको सिंपली इसको सर्च करना है। यहाँ जैसे ही आप सेलेक्ट कर लोगे यहाँ पर आपका देखना टेक्स्ट लिखा हुआ आ रहा होगा। तो आपको टेक्स्ट वाले ऑप्शन पे यहाँ पर जो भी आप चार्जिंग के दौरान अपने iphone से बुलवाना चाहते हो वो यहाँ पर आपको टाइप करना है। तो मैं जैसे ही मैं अपने फ़ोन को चार्जिंग पे कनेक्ट करूँ तो मेरा फ़ोन बोलना चाहिए thanks for charging मी। तो मैं यहाँ पे वो लिख देता हूँ, thanks for charging मी। तो देख सकते हो दोस्तों, thanks for charging मी मैंने यहाँ पे लिख दिया है। अब आपको क्या करना है, यहाँ से आपको डन करना है और यहाँ पर आपको नेक्स्ट का बटन दिख रहा होगा, आपको सिंपली नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना है। और नेक्स्ट के बटन पे आने के बाद यहाँ पे दिख रहा होगा आस्क बिफोर रनिंग, तो यहाँ से आपको इसको ऑफ कर देना है और don't ask पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ से सिंपली डन कर देना है। तो हम यहाँ से इसको डन कर देते हैं। अब हमारा ऑटोमेशन तो क्रिएट हो चुका है, लेकिन अब आपको क्या करना है, आपको पूरा बाहर आना है और जाना है क्लॉक के अंदर।
क्लॉक के अंदर जाने के बाद आपको यहाँ से टाइमर में आ जाना है और टाइमर के अंदर आपको when timer ends पे क्लिक करके यहाँ से आपका कोई अदर ऑप्शन सेलेक्ट हो रखा होगा, लेकिन आपको स्टॉप प्लेइंग पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको इसको सेट कर देना है। अब आपका ऑटोमेशन परफेक्टली रेडी है। तो अब हम देखेंगे हमारे iphone को चार्ज में कनेक्ट करके कि हमारा जो ऑटोमेशन है वो लगा है या नहीं। तो यहाँ से यहाँ पे आप देख सकते हो मैं अपनी चार्जिंग केबल ले लेता हूँ। तो दोस्तों अब करेंगे हम हमारे फ़ोन को चार्जिंग के साथ कनेक्ट। तो यहाँ पे देख सकते हो मैं अपनी चार्जिंग को कनेक्ट कर देता हूँ और यहाँ पे देख सकते हो अभी ये देख सकते हो दोस्तों आपने साउंड सुन लिया।
Thanks for charging me.
यहाँ पर हमारा फ़ोन बोल रहा है thanks for charging मी। मैं आपको एक बार दोबारा सुनाता हूँ।
Thanks for charging me.
ये देख सकते हो दोस्तों आपका भी फ़ोन कुछ इसी तरीके से बोलने लगेगा। उसके बाद thanks for charging मी, ज़रूर नहीं है आप thanks for charging मी ही डालो, आप कुछ भी डाल सकते हो, कुछ भी अदर चीज़ बुलवा सकते हो अपने iphone से। मैं एक बार आपको दोबारा सुना देता हूँ। और अगर आप इस साउंड की वॉइस चेंज करना चाहो तो वो भी आप कर सकते हो। जैसे अभी हमारी voice
Thanks for charging me.
एक बॉय की आ रही है। अब मैं आपको बताता हूँ कि आप वॉइस कैसे चेंज कर सकते हो। तो आपको क्या करना है, आपको वापस जाना है शॉर्टकट एप्लीकेशन में और आपको यहाँ पे ऑटोमेशन पे आने के बाद आपका यहाँ पर ऑटोमेशन क्रिएट हुआ हुआ होगा। आपको सिंपली उस ऑटोमेशन पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको स्पीक टेस्ट में आ जाना है। स्पीक टेस्ट के अंदर आपको यहाँ पर एक एरो का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको इस एरो पे क्लिक करना है और यहाँ पर आप देख सकते हो वॉइस अभी हमारी ऋषि की हो रखी है। तो अगर आप चाहो तो siri वॉइस 2 भी कर सकते हो। siri वॉइस 2 करोगे तो यहाँ से आप प्ले करके एक बार सुन सकते हो कि ये वॉइस किसकी है। तो हम यहाँ पे प्ले करके सुनते हैं। हमने siri वॉइस 2 सेलेक्ट करी है, हम siri वॉइस 2 देखते हैं किसकी है। अगर siri वॉइस 2 हमें पसंद आती है तो हम इसको ऐड कर देंगे।
Thanks for charging me.
तो यहाँ पे दोस्तों देखा आपने siri वॉइस 2 ज़्यादा बेटर है, तो हम siri वॉइस 2 सेलेक्ट करके रखते हैं। अब आपको siri वॉइस 2 सेलेक्ट करके बस इस तरीके से और बाहर आ जाना है और यहाँ से इसको डन कर देना है। अब जैसे ही आप चार्जिंग से अपनी केबल को कनेक्ट करोगे आपके iphone से, तो यहाँ पर देख सकते हो हमें कौन सा साउंड सुनाई देगा।
Thanks for charging me.
तो यहाँ पे देख सकते हो जो हमने siri वॉइस 2 सेलेक्ट की थी हमें वो साउंड सुनाई दे रही है। तो इस तरीके से आप भी अपने iphone को कूल बना सकते हो इस तरीके से charging sound लगा के। तो डेफिनेटली आप भी इस charging sound को यूज़ करो और अलग अलग तरीके की charging sound आप लगाते रहो। जब भी आपको मौका मिले आप अलग अलग तरीके की charging sound लगाते रहो, जो भी आपको पसंद हो, जो भी आपको आपके iphone से बुलवाना हो।
तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये वीडियो? I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगी। पसंद आए तो दोस्तों प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि ये ट्रिक आपको कैसी लगी। और अभी तक आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज दोस्तों चैनल को भी Subscribe कर देना, बेल आइकन को भी जरूर दबा देना ताकि जब भी मैं ऐसी कोई लेटेस्ट वीडियो लेके आऊँ तो वो वीडियो आपको सबसे पहले देखने को मिले। बाकी आज के हमारी इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.